हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको types of broadband connection के बारे में बताऊंगा और वो कैसे काम करते हैं, उनके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस आज ये सब बताऊंगा। तो इत्मीनान से बैठिए और मज़े लीजिए। चलिए बात करते हैं डीएसएल टाइप broadband connection की। डीएसएल का फुल फॉर्म है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन और ये बहुत कॉमन यूज़ होने वाला broadband connection है। इसमें जो भी डाटा है एक wire के थ्रू ट्रांसफ़र होता है, जो टेलीफोन वायर्स है। आज डीएसएल टाइप connection दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला connection है और ये इजीली अवेलेबल है। लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये है कि आप लिमिटेड एरिया के अंदर ही wire connection ले सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं हमारे दूसरे broadband connection की, जो है केबल मॉडेम broadband connection. ये ये broadband connection आपको सिटीज़ में ही मिलेगा, विलेजेस में और रिमोट एरियाज़ में ये अवेलेबल नहीं है। आप सबके घर में तो केबल टीवी होगी जो एक केबल लाइन से कनेक्टेड है। एक स्पेशल मॉडेम आता है जो केबल wire को कनेक्ट होता है, उसके थ्रू आपको internet अवेलेबल होता है। ये भी इजीली अवेलेबल internet है। जो भी डाटा ट्रांसफरिंग है वो एक कॉपर वायर्स के थ्रू ट्रांसफ़र होता है। समझ लीजिए कि एक टू इन वन connection है। एक connection के थ्रू आप टीवी टीवी के मज़े ले सकते हैं और internet भी चला सकते हैं। लेकिन लेकिन इसका एक डिसएडवांटेज ये है कि ये थोड़ा बहुत कॉस्टली जाता है। इसका एक दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि जब सब यूज़र्स जिनके पास दूसरे भी connection है वो जब साथ में यूज़ करते हैं तो लोड बढ़ जाता है। तो लोड बढ़ने की वजह से internet बहुत स्लो हो जाता है। तो ये इसका एक दूसरा डिसएडवांटेज है जो भी इस पर इम्प्रूव किया जा रहा है। अदरवाइज़ ये बहुत हाई internet speed देता है। अब ये है फाइबर broadband connection. इसमें क्या होता है, जो डाटा है वो फाइबर ऑप्टिक केबल्स के थ्रू ट्रांसफ़र किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, जो भी आपका डाटा है उसको लाइट में कन्वर्ट किया जाता है और वो लाइट एक फाइबर, जो इस wire में जो फाइबर की एक बारीक लाइन गई हुई है उसके थ्रू वो लाइट ट्रांसफ़र होती है, जो एक high speed प्रोवाइड करता है। जब ये एक अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच जाता है, ये लाइट वापस अपने डाटा में कन्वर्ट होती है। तो ये इसका मेन कंसेप्ट है। इसका एडवांटेज ये है कि जो डाटा ट्रांसमिट होता है वो डीएसएल और केबल मॉडेम connection से ज़्यादा speed देता है। इसका डिसएडवांटेज ये है कि ये बहुत कॉस्टली जाता है इंस्टॉलेशन के लिए, कि जो इसकी जो wire है ये बहुत कॉस्टली आती है।
अब हम बात करते हैं दूसरे broadband connection के बारे में, जो है वायरलेस broadband connection. ये घर और बिजनेस दोनों के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें इसमें क्या किया जाता है, आपके घर के ऊपर एक डिवाइस लगाया जाता है जो सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्ट होता है। वायरलेस फ्रिक्वेंसी के थ्रू आपको डाटा मिलता है। ये broadband connection का फ़ायदा यह है कि आपको कोई wire की ज़रूरत नहीं लगती है। अगर आप रिमोट एरियाज़ में रहते हैं तो आप वहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं ये broadband connection को, जो दूसरे नहीं आ सकते हैं। इसका डिसएडवांटेज ये है कि जब बारिश होती है तो इसकी वायरलेस फ्रिक्वेंसी में रुकावट आ जाती है, जिसकी वजह से internet speed स्लो हो जाती है। चलिए अब बात करते हैं satellite type of broadband connection के बारे में। इस connection में क्या होता है, आपके घर के ऊपर एक डिश लगाई जाती है और वो डिश सैटेलाइट के थ्रू आपके सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्ट रहती है। ये आपको high speed broadband connection provide करती है। आप कह सकते हैं ये type of wireless broadband connection है। इसको आप रिमोट एरियाज़ में भी यूज़ कर सकते हैं। इसका डिसएडवांटेज ये है कि इसकी speed लो हो जाती है जब इसका वेदर कंडीशन ख़राब होता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। Thank you for watching.